Class eighth math chapter number nine algebraic expression and identities का part two exercise nine point one question number three add the following. इसका क्वेश्चन है one number A B minus B C comma B C minus C A comma C A minus A B. ये आपका क्वेश्चन है। ए बी और B C minus C A C A minus A B. सबसे पहले हम इसको सिंपल टर्म में कन्वर्ट करेंगे। A B minus B C, जहाँ पे कॉमा है हम उसको यहाँ पे प्लस कर देंगे। B C minus C A plus C A minus A B. अब आपको इसमें से लाइक टर्म्स जो है पहचानना है। तो इसमें ए बी, यहाँ पे आपको ए बी और कहीं पे भी दिखेगा। ये रहा आपका माइनस ए बी, तो यहाँ पे हम लोग माइनस ए बी लिख देंगे। अब हम लोग लिखेंगे minus B C, minus B C, यहाँ पे आपको कहीं और भी बी सी लिखेगा, तो ये रहा आपका प्लस बी सी। अब यहाँ पे माइनस सी ए है और ये रहा आपका plus C A. Like terms अब हम लोग इसको कट कर देंगे। ए बी और माइनस ए बी कट हो गया, माइनस बी सी और प्लस बी सी कट हो गया, माइनस सी ए और प्लस सी ए कट हो गया, सब कट हो गए। तो यहाँ पे आपका आंसर आया जीरो। ठीक है, ये आपका फर्स्ट नंबर था। अब सेकंड नंबर, सेकंड नंबर का क्वेश्चन है आप लोग का A minus B plus A B comma B minus C plus B C comma C minus A plus A C. ये आपका क्वेश्चन है। अब आपको सबसे पहले इसको सिंपल टर्म में कन्वर्ट करना है। जहाँ पे आपको माइनस, यहाँ पे कॉमा दिख रहा है, वहाँ पे आपको प्लस लिखना है। सबसे पहले हम इसको सेम लिख देंगे, A minus B plus A B, comma को हम लोग प्लस कर देंगे, plus B minus C plus B C, comma है तो प्लस करेंगे, C minus A plus A C. अब हम लोग इसको यहाँ पे ए और यहाँ पे आप लोग को कहीं और भी ए दिखेगा, तो इसमें आप लोग को माइनस ए, माइनस ए है इसमें, ये रहा माइनस ए, तो हम यहाँ पे माइनस ए लिख देंगे। इसके बाद माइनस बी, ये रहा आपका प्लस बी, तो यहाँ पे हम लोगों ने प्लस बी लिख दिया। अब प्लस ए बी, यहाँ पे आपको प्लस ए बी नहीं है तो हम लोग प्लस ए बी को ऐसे ही रहने देंगे, बी लिख दिया हम लोगों ने। माइनस सी, माइनस सी, ये रहा हमारा प्लस सी, ये रहा प्लस बी सी और इसमें कहीं पे भी प्लस बी सी या माइनस बी सी नहीं है। सी और ए हो गया, ये रहा प्लस ए सी। इस तरह से आपको लिख लेना है। इसके बाद जो आपको लाइक दिख रहे हैं वो आपको कट कर देना है। ए और माइनस ए कट हो गया, माइनस बी और प्लस बी कट हो गया, फिर ए बी और कहीं है नहीं ए बी तो हम लोग माइनस सी और प्लस सी को कट कर देंगे। बचा क्या? Plus A B plus B C और प्लस ए सी। तो हम लोग इसको ऐसे लिख देंगे as it is, plus A B plus B C और प्लस ए सी। यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर टू खत्म होता है। अब question number three, question number three का क्वेश्चन है आप लोग का, two P square Q square minus three P Q plus four point four comma five plus seven P Q minus three P square Q square. ये आपका क्वेश्चन है। अब आप सबसे पहले इसको सिंपल टर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। Two P square Q square minus three P Q plus four plus five plus seven P Q minus three P square Q square. ये आपका क्वेश्चन हो गया और इसको हम लोगों ने सिंपल टर्म में भी कन्वर्ट कर लिया है। अब हम लोग को इसे two P square Q, two P square Q, अब यहाँ पे पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर आपको कहीं दिखेगा, ये रहा three P square Q square है ना, तो हम लोग इसको यहाँ पे एज इट इज लिख देंगे minus three P square Q square. अब माइनस थ्री पी क्यू, यहाँ पे आपको कहीं पे पी क्यू ऐसा दिखेगा तो ये रहा सेवन पी क्यू, तो plus seven P Q plus four, four के आगे कोई भी टर्म्स या फिर कोई भी वेरिएबल नहीं है तो हमको बिना वेरिएबल, वेरिएबल वाले नंबर चाहिए। तो ये रहा हमारा प्लस फाइव जिसके आगे कोई भी वेरिएबल नहीं है, ये हम लोगों ने एज इट इज यहाँ पे फाइव रख दिया। अब हमको इसे प्लस करना है, तो ये है आपका आगे कुछ नहीं इसलिए यहाँ पे प्लस है। Three minus two one P square Q square हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लोगों ने one P square Q square लिख दिया। अब माइनस प्लस माइनस होता है और साइन हमारी बड़े की आती है तो यहाँ पे हम लोग प्लस लगाएंगे और माइनस करेंगे। Seven minus three, seven minus three जब आप करेंगे तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा फोर पी क्यू। इसके बाद आएगा प्लस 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 होता है, हाँ यहाँ पे हम लोगों ने प्लस लगा दिया, फोर प्लस फाइव आंसर आएगा आपका नाइन। ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का answer, one P square Q square plus four P Q plus nine. अब आता है क्वेश्चन नंबर फोर।
क्वेश्चन है आपका L square plus M square comma M square plus N square comma N square plus L square comma two L M plus two M N plus two N L. ये आपका क्वेश्चन है। अब आपको इसे सबसे पहले सिंपल टर्म में कन्वर्ट करना है। L square plus M square plus M square plus N square comma है तो plus N square plus L square comma है plus two L M plus two M N plus two N L. अब आपको लाइक टर्म्स पहचानना है। एल स्क्वायर है, यहाँ पे आपको कहीं और भी एल स्क्वायर दिखेगा। ये रहा आपका प्लस एल स्क्वायर, हम लोग इसको एज इट इज यहाँ पे लिख देंगे प्लस एल स्क्वायर। अब यहाँ पे आएगा plus M square, plus M square भी आपको यहाँ पे आपके पास में ही है, तो प्लस एम स्क्वायर यहाँ पे हमने लिख दिया, प्लस एन स्क्वायर। अब ये रहा आपका प्लस एन स्क्वायर, तो यहाँ पे भी हम लोग ऐसे ही लिख देंगे प्लस एन स्क्वायर। इसके बाद आएगा प्लस टू एल एम, तो हम लोग एज इट इज यहाँ पे लिखेंगे two L M. Two L M आपको यहाँ पे कहीं दिखेगा नहीं, तो हम लोग इसको ऐसे ही रहने देंगे। इसका लिखेंगे two M N, two M N भी इसमें कहीं नहीं है, ऐसे ही रहने देंगे और टू एन एल लिख देंगे। तो ये आपका था क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड। अब आएगा इसमें आप लोग को सबसे पहले इसमें से टू कॉमन निकालना है, प्लस कर दो, L square plus L square, two L square plus M square plus M square, two M square plus N square plus N square, two N square plus two L M plus two M N, इसको हम एज इट इज रहने देंगे, और प्लस टू एन एल। ऐसा लिखने के बाद आपको सब में टू कॉमन दिखेगा, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे, और सब में टू कॉमन है। तो हम लोग सबसे पहले टू कॉमन निकाल लेंगे, टू को बाहर निकाल देंगे और बाकी जो बचे वो आपको लिख देना है। इधर से टू हट गया तो एल स्क्वायर, इधर से टू हट गया तो plus M square plus N square plus L M plus M N plus N L. ये आपका यहाँ पे कॉमन निकल गया। ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर था। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे आपका फिनिश होता है। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं समय। जय हिंद, जय भारत।